पंजाबी अकाडमी चैनल विच आप सब्दा एक वार फिर तों स्वागत है। आज जसी क्लास दस्मी दे नावल एक होर नमा साल बारे पढ़ांगे। इस नावल नो तिन पागा विच वंडिया गया है। पहला पाग काड एक सवेर, दूजा पाग काड दो दपहर, तीजा पाग काड तिन शाम। नावल दा काड पहला असी सवेर पढ़ चुके हां। इस दी वीडियो दा लिंक में डिस्क्रिप्शन विच दे दवांगे। तुसी उत्थों क्लिक करके वीडियो देख सकते हो। आज जसी नावल दा दूजा काड दो पहर पढ़ांगे। रिक्षा करदे बाहर खड़ी करके बंतेने कंटीव जाई ते फुमन दोड़दा होया आया। उसनू नवे साल दी चुटी सी। ओ आके काठी उत्ते बैठ गया ते कंटीव जाउन लगपया। कुमन जदो इस तरह करदा सी ता बंतेनू उक्कावी चंगा नई सी लगदा। उसनू डार सी की ओवी किद्रे वड़दा होके इहो कमना शुरू करदेवे। उसने अपनी पत्नीनू केहा कि जेकर उसने रोटी पकाई है ता पादेवे। पत्नीने उत्तर दिता जे ना पकाई हो ता फिर मैं चलदा हा। एक आके बंता सच्ची मुच्ची मुडपया। पर तारो उसनू बाहों फड़के चौंके विच लेयाई। उसने रातदा साग गरं कीता ते मकीदिया रोटिया पकोणिया शुरू कर दितिया। फिर उसने चातर दिति। जिन्नाची रोचा पिंदा रहा तारो उस्वल देख दी रहे। आज बंतेनू उसनिया अख़्ां विच अजीब जहील लिश्क दखाई दिति। बंतेने जेव विच्चों पैसे कड के उसनू दिति। उसने नोट गिन के हाथ विच फडले ते पान बंतेनू वापस कर दिति। बंतेने पुछिया ओ रात नू उस लई की लेके आवे। ता उसने केहा मेंनू कुझ नहीं चाहिदा। ता बंतेने उसनू केहा कि उपने लेक चगा बनवालवे। पर तारो ने केहा कि एही चगा उसनू चंगा पला है। बंतेनू ख्यालोंदा है कि जदो आदमी अपनिया तीमिया नाल बजार विच्चों बहुत सारे बंडर लेके उस दे रिक्षे ते बैठदे हन। लारा होंदा है पर ओहो छेती ही तारो दिया आखा वांग उदास हो जानदा है। बंता हैरान होंदा है कि तारो अपनी उदासी दे कारण क्यों नहीं दस दी। ओह उसनू कहनदा है कि आज जो हो कोई सोनी जही गल करे। वो पुछ दी है कि सोनी गल केहुजी हुंदी है बनता उत्तर दिन्दा है जिमें तूँ आखें अज बड़ा बद्दल है गरम गरम कोड़े लिया पौड़िया वाले पुल कोलों पर जेकर बद्दल ना होवे फेर तूँ कहें किन्नी तुप लगी है आ ना चलिये किते कुम म फिरन नाले ओंदे होई साड़ी भी ले आमांगे ड्राइकलिन कोलों तारो कहन दी है कि उसनों जेहिया गल्ला कर दें शरम होदी है बनता कहन दा है कि ओ तांचली ही रहेगी तारो उत्तर दिन्दी है कि ओ तांचली ही चंगी है ओ जो क्योंकि बहुत स्याना हुंदा जा र पर पहुंचदा किते भी नहीं, जिद्गर कोई कहनदा है उद्धोनों ही चल पहनदा है, वो समझदा है कि उद्धा कम चलना ही है, रुकना नहीं, इन्ने नुफ उमर बनते को ला जानदा है ते उस कोल अपनी किताब विचों पाट पढ़न लग पहनदा है, पाट विचों दिन दुगनी, चोगनी तरक्की कर रहा है, साड़े देश विचों लोक राज है, असी अपने देश विचों छेती ही गरीबी बाहर कड देंदा प्रन किता होया है, फुमन गरीबी दा अर्थ पुछदा है, ता बनता कहनदा है कि तेन्नों गरीबी दावी नहीं, पता एक हुंदी है, ओ दस्दा है कि ओ गरीबी कारण पड़ नहीं सकया, फुमन उसनों होर प्रेशन पुछदा है, पर बनता उसनों खिडन मनलन लई, तोर दिन्दा है, बनते ने देख्या कि तारों स्वेटर बुन रही सी, बनता कुछ दिर अक्खा बंद करके पेया रहा, पर उ उसनों नीदर ना आई, उसनों पुराणिया गला यादों लगिया, फिर उसनों याद आया कि उसनों याद आया कि उसनी मंगनी छोटे हुंदिया ही हो गई सी, उसनी मंगनी उसनी मामी की पती जी तारी नाल होई सी, फिर ओहो उसने व्याली जोर पौन लगी, पर बनता च चाटूस दा व्या करवा दिता बंते नू गिला से कि उसने अपनिया पैना लई वी वित्तो बारियां चीजां बनवाईयां सन पर फिर भी उसना नाराज हो गईयां सन पिछे तारों कई दिन रोंदी रही कि उसते ट्रंक विचो कुछ चीजां गाइब सन उसते गुसे वाले मूँ तो तांगा के एक दिन बनता उसना रुस बैठा जदो वो स्वेरे उटिया था बेबे दी बनाई चापी के फिर लंबा पै गया उस दा ख्याल से कि तारों उसनों रिक्षा लेके ना जान बारे पुछेगी पर उसने कोई परवान आ की थी अंत बेबे दे करो बाहर जानते बनते ने तारों नो अपने कोल बुलाया ते उस दी बाँ फड़के किया कि उस दी तबियत ठीक नहीं जेकर उस कोल बैठे गी ता उसी तबियत आपे ही ठीक हो जावेगी पर तारों कहन लगी जेकर बेबे वेके गी ता की कहेगी इस करके उहो उस दी बाँ छट द बंते ने कहा कि ओहो अते बेबेदों में उस वाल हन। एस उनके तारो कहन लगे कि उसनू ता बहुत गल्ला ओंदिया हन। बंते ने कहा कि हाँ ओ पंगड़ा पा सकदा है बूलियां पा सकदा है ते रिक्षा भी चला सकदा है। इस परकार तारो दा रोसा कुझ कट गया ते कारविच रचमिच गई। बंता 14 सी की तारो दी चोली रुपया नल पार दवे। रात नू जद बंता उसनू पंसात रुपय दिन दा ता उसते मुहों उत्ते खेडा आ जान दा। बंते दी सारी थकावट दूर हो जान दी। कई समय बंते ने उस उत्ते बड़ा तर सोंदा। परो सोचदा ए उस दे वस्दी गल नहीं। बंते नू ख्याल आया कि एक वर हो बसंत पंचमी वाले दिन तारो अते बेबे नू रिक्षे उपर बठा के शरेटे गुर्दवारे वलतुर पया। बंते ने उस दे कहनू सार उस किना कोई रिक्षा भी जा रहा सी। बंता रिक्षा बहुत ते चला रहा सी। पिच्छे बेबे ते तारो दोमें डिगन दे डर तो एक दुझे नू फड़के बैठिया सन। तारो ता बहुत डरी होई सी। ते बेबे बंते नू रिक्षा होली चलोंली कह रही सी। इस समय बंते दा दिल असमान विच उड़न नूं करदा सी रिक्षे नूं कहवेली कुल खड़ा कीता ते हो गुर्दवर वल नूं चल पे राविज रोटे खान बारे गल्लां कर दे हो गुर्दवरे दे कौल पहुंच गे बाहर चल रहे हल्ट उते हाथ पेर तो उते ते गुर्दवरे दे अंदर पहुंच गे अंदर जाके मथा टेके ते माननू शांती आ गई फिर परशाद लेके चकेया बंते ने फुला दा परशाद लेया ते अखानू लाके अपनी पाग विच टंग लेया गुर्दवरे तो बाहर निकले बंते ने बेबे ते तारो दा दिता परशाद खादा ते बेबे ने अरदास की थी अच्छा सुक रखे अगले साल आमांगे काके नू नाल लेके फिर ओना ने पकोड़ियां ते अचारना रूटियां खादियां बंता नेडे ही सोंग गया ते बेबे ते तारो आपस स्विच गल्ला कर दियां रियां बंते नू इस तरह मैसूस होया जी में हूँ आज बसंत पंचमी वाले दिन ही निंदर नू ले रहा होवे वो सोचन लगगा कि ये सारा समा किस तरह चाट बीत जानता है इस पिछो बंते नू एक होर कटना चेते आगे एक वार जदो उसने फुम्मन नू वैद को ले जान ले तारो नू रिक्षे विच बैठा ले किहा ता उसने उस कोलो बेबे नियां पुरानियां गल्ला विरु विवद गया सी बेबे दा सुबावी बरा चिप्छड़ा हो गया सी ओ दोमें किसे ना किसे गल्तो लढ़ दियां रह दियां सान पर बनता जिस दिन का रविच होंदा ता कोई लडाई ना होंदी ए देखे बनते दा मन बहुत खराब होंदा पर ओ सोचदा कि उस दा हत सोखा हो जान नाल कर दे सारे कलेश दूर हो जानगे उसनों ख्याल होंदा है कि कमाई करंदे होर वी सादन हन जिमें फत्तो रिक्षे वाला अफीम बेचदा है नत्तु सवारियाँ दा समान चुरा लेंदा है बनता जिहे कमनों कटिया ते नमोशी वाला समझदा है उसनों किशने वरगा चंगा बन्दा याद आया जो सवारियां दिया पुलियां चीजां भी वापस कर दिन्दा सी एक वार उस दे परिवार दा पुलिया होया पर्स वापस कर दिता जिस विच गैनियां दी पोटली भी सी बनता जे इही कर सोच रहा सी कि तारो ने आते उसनू उठा ले के हा बनता उसनों अपने कोल बैठन ली कहनदा है पर कोई वी दिल्चस्पी जाहर नहीं कर दी तारो चात अरन चली जानदी है बनते दा मन दुखी हो जानदा है ओ तारो दे कुटे ते उड़े मूनू देखदा है ओ चोंदा है कि ओ किस पर दे चला जावे ते उत्थो कमाई करके पेजे जिस नालो अपनी पतनी द्यारी जान ला लवे जदो तारो चाल लाके उड़ी है तर बनता उसनों कहनदा है कि साधिया कुडिया दीता जोड़ी है पर फुमन इकला है पतारो उसवल कूरी वट के वेख दी है बनता चुप कर रहनदा है बनता समझदा है कि बेबे दे पिंड चली जानते तारों दे इस परकार कूरी वट के देखंदा कारण पैसें दी कमी है बनते नों याद आँदा है कि एकवर जदो मीम वाले दिनों ठक टुटके कर पुझाता उसनों कांबा चुड़िया होया सी जिस दिन उसनों कोई सवारी ना मिली तारों अफसोसी जी बैठी उसने अजे चुले विच आगवी नहीं सी बाले बनते ने उसनों चाबना के देन ले किहा तारों ने गुसे विच किहा की ओहो गुड ले आवे फिर उसनों चाबना ले किहे तारो ने कहा कि जसीदा व्या अगले मिनेदा है पर ओ नहीं जावेगी क्योंकि खर्च उसनों सा नहीं लैंदन दा बंते ने कहा कि ओना दे कर ना कपड़ा है ना ही पैसी फिर करजा ओना दे सिरू पर खड़ा है बंते ने कहा पैनादा व्याब बहुत जुरूरी सी बेबे खेड़े पै गई सी बंते ने कहा कि वो करजा उतार देवेगा ते ओहो उस देपरामा तो कुझ नहीं मंगेगा इस गलते तारों ने बंते विचकार तलक कलाम में हो जान्दी है बंते ने उस दी पिटते दो चार तप फे मार देते थे बच्चे रोन लग पे तारों डुसकन लग पे इस तों पिच्छों बंता करो बाहर निकल गया ओ सोचन लगा जदो उस दा बापू बेबे नू मारदा सी ओदो उसनू बहुत पैड़ा लगदा सी ते आपो रोन लग पेंदा सी उसनू रोनदा वेक के बेबे चुप कर जान दी सी ते बापू उसनू कहन दा सी कि ओ बेबे वल है इस तरहां गल हासे विच पैजान दी पर इक गल बंते ने अपने दिल विच लाई बैठा सी कि वो अपने कारवाली नू कदे भी नहीं मारेगा सड़कते आके बंते ने सिगरट दी डबी लई थे उसने सिगरट लाके तिंचा सुटे किचे पर उसता सिगरट पी नू दिल ना किता उसता मन बेचायन होया पयासी दैम गंज पोंचके अपने एक मित्तर द्याले दा बुहा जाकड काया द्याले दी पतनी दो में ही नयातों आपने मापया दे गई होई सी ओवी एक अल्ला ही रह रहा सी उसने बंते नू अपनी निग्गीर जाईवज बढ़ाया बंता द्याले नू दस्दा है कि उसती तारो नाल खेबर हो गई है ते हो उस दे बिना कसूर दो चार तप फे मार बैठा है द्याला इसनू मामूली गल केंदा है फिर बंते दे पुच्छन दे द्याला दस्दा है कि ओवी कदे कदाई अपनी जनानी नू कुट लेंदा है बंता इस गल नू चंगी नहीं समझदा द्याला कहनदा है कि इसे करके उस दी जनानी पे क्यां दे रहन्दी है ओवी इस दा कारण गरीबी ही समझ दा है फिर ओहो सोच दे हन की यूनियन विच एग अल करनी चाहिदी है कि रिक्षे दा क्राया वदा देना चाहिदा है ओ समझ दे हन की बौतिया यूनियन दा होना ठीक नहीं जेहे कमाले एक ही यूनियन होनी चाहिदी है दियालार जाई विच्छ निकल के चा बनों लगा फिर दोना ने तुटिया डंडिया वाले कप्पा विच्छ चा पी थी गल्ला करद्या ही बनते दात्यान कारवल चला गया ते सोचन लगा कि शाय तारों ने रूटी खादी भी है या नई फिर दियाला बनते नूरिक्षे उ गया ओ बनते नू छड़के चला गया बनते ने बुहे दा दर्वाजा तिन वर खड़काया ते फिर दो तिन वर तारों दा ना लेके आवाज़ा मारिया तारों ने उठके बुहा खोलिया ते उसनू बिना बुलाए ही मंजे उते जा पई बनते ने चंगेर विच्छ रोट टी खा ली है बनता फिर फुमन नाल पै गया किना चिर ही उस दी आकना लगी इस पर का दोपैर वेले लंबे पे बनते दे मन विच कई ख्याल आई ते तारों उसनू कहन लगी कि यो चापी के लंबा पै गया है ते की आज उस दी जान दी मरजी नहीं बनता उसनू जो उसनू इंच पर तीत होया जिमें हो उस दी गल दा मजाक उडार ही होवे असल विच जदो दा बनते ने उसनू मारया सी ओदों दा उसने अजे तक बनते नू माव नई सी कीता इस गल नो पावे कई साल बीत गये सन ते उह करदे सारे कम करदी भी सी पर उस दे दिल पर हुन ओह उसनू बोता करके पली लोक कैके बलोंदा है ओवी बोता करके चुप ही रह दी है कार विच कुछ हुंदा रहे ओर रता परवा नहीं कर दी कई-कई दिन कपड़े भी नहीं बदल दी असल विच विच व्यातों पिच्चों उस दे कपड़े कदे चंगे होए ही नहीं सन बंते ने फुंबन नू स्यार क्रोली रिक्षे उते बठा लिया इस समय ही तारों ने दोवा कुडिया नू वी रिक्षे विच विच बठा देता बंता होली होली रिक्षा चलोंता हुया बजार विच पहुंच गया चौं कुतों गेड़ा दे के उहु फिर कर परत बच्चे बड़े खुश सन उना दी खुशी देखके बंते दे श्रीर विच मुड़के चुस्ती आ गई बंता उना नू कर छड़के मुड़ सड़कते आ गया इस समय चारवा चुके सन आज शाम बंते ने कर बोता समा लगा दिता सी इस तरह खेर विच में आस कर दी हां कि तो होनो नावल एक होर नमसाल दा दुज्जा पाग दुपहर चंगी तरह समझ लग चुके होवीगा तन्वाद